हेलो फ्रेंड, मैं हूं मानिक पाइक और मैं स्वागत करता हूं Google ad tutorial in Hindi class पे, जहां पर आपको सीख-, सीखने को मिलेंगे step by step Google ads और ppc क्लास। अगर आप एक बिगिनर हो तो आपके लिए ये बहुत ज्यादा बेनिफिट देने वाला है, because यहाँ पर आपको स्टेप बाय स्टेप वीडियो मिलता रहेगा। तो आज का जो टॉपिक है, जो बात करने की, अ, करना है, वो है कि कैसे आप एक गूगल एड्स कैंपेन लिख सकते हो। राइट फ्रेंड, हाँ आपने सही सुना कि how to write Google ads campaign, और अभी बिल्कुल आपको हिंदी में मिलेंगे। तो फ्रेंड आप जानते हो कि मैं यहाँ पर Google ads training step by step सिखाता हूँ, और वो बिगिनर हो या एक्सपर्ट हो, इसके सब के लिए मैं वीडियो बनाता हूँ। अगर आप ऑलरेडी एक, अ, एड कैंपेन चलाते हो या ऑलरेडी आप गूगल एड्स के ऊपर काम कर रहे हो तो ये वीडियो भी आपको लिए देखना भी बहुत जरूरी है। अगर ऑलरेडी आपने पहली बार आप शुरू कर रहे हो और ये आप पहली बार एड कैंपेन क्रिएट करना चाहता हो तो इसके लिए आपको जानना होगा कि कैसे आप एक प्रोफेशनल की तरह एड कैंपेन लिख सकते हो। तो ये सीरीज नंबर 17 है, इसके पहले और भी बहुत सारे मैं गूगल एड्स ट्यूटोरियल के ऊपर मैंने कर चुका हूँ। राइट सो फ्रेंड आप देख सकते हो यहाँ पर जितना सारे हैं ये टूल सारे के सारे मैंने आपको साथ शेयर किया हूँ, तो प्लीज आप देख लीजिए मेरा नाम लिखकर बस। तो चलिए friend, Google ad campaign create करने से पहले आपको क्या करना होगा, पहले आपको कैंपेन पे जाना होगा और मैंने पिछले वाला वीडियो के अंदर मैंने दिखाया कि कैसे आप Google ads campaign, अ, क्रिएट, अ, करके एक एड कैंपेन बना सकते हो, और इसके साथ साथ मैंने गूगल एड्स प्रोफाइल भी कैसे बनाते हैं या जीमेल आईडी इस्तेमाल करके वो भी मैंने सारे डिटेल्स यहाँ पर दिखाए हो। तो ये जो वीडियो है कैंपेन लिखने के लिए आपको क्या करना होगा, बेसिकली आपको कैंपेन पे, कैंपेन पे क्लिक करना होगा। इसके साथ साथ आपको एक प्लस बटन मिल जाएगा, और अब जब प्लस बटन मिल ही गया तो यहाँ पर आपको न्यू कैंपेन क्रिएट करने के एक ऑप्शन भी मिल जाएगा। तो देखिए सारे जब आपको डैशबोर्ड आ जाएगा तो मैं आपको सजेशन करूंगा, आप पहले बार जब, अ, प्रैक्टिस कर रहे हैं तो बस आप create a campaign without goal guidelines ऐसे आप क्लिक कर लीजिए, और यहाँ पर हम लोग एक साथ मिलकर सर्च जो कैंपेन है वो हम लोग चलाएंगे और ये वेबसाइट के लिए चला रहा हूँ, राइट। तो ये वेबसाइट एड कैंपेन चलाने से पहले आपको एक वेबसाइट यूआरएल की जरूरत है जो मेरा पास ऑलरेडी है, और मैं एक एपलेट लिंक की यहाँ पर आपको दिखाने की, डेमो दिखाने के लिए यहाँ पर मैंने कॉपी पेस्ट कर दिया, राइट। यहाँ पर आपको बात क्या है, कंटिन्यू करना है। सो फ्रेंड यहाँ पर गूगल एड्स कैंपेन क्रिएट करने के बाद आप जानते हो कि टाइप जो है ये सर्च है, आप कभी भी चाहे तो इसको भी आप बदल सकते हो। जैसे मैंने यहाँ पर अगर आपको लगता है नहीं मैंने गलत दबा दिया तो आप चाहे तो डिस्प्ले क्लिक कर सकते हो, चाहे तो शॉपिंग क्लिक कर सकते हो, फिर जाके आप कंटिन्यू दबा सकते हो। तो चलिए कोई बात नहीं है, शॉपिंग ही रखने देता है। और यहाँ पर जो बात है यहाँ पर फिर से, अ, कंटिन्यू कर लेते हैं और फिर वहां पर चला जाता है, राइट। तो चलिए कोई बात नहीं, यही सेम टू सेम रहेगा।
ओके, तो देखिए कैंपेन टाइप चला गया और यहाँ पर जो मेन जो बात करने की बात है यहाँ पर है Campaign Name. तो यहाँ पर देखिए सास वन, सास टू, सास थ्री, सास फोर ऐसे ही करके एक बाय डिफॉल्ट यहाँ पर नेम आ जाता है। आपको यही सीखना है कि यहाँ पर जो Campaign Name है वो आप कैसे तरीके से लिख सकते हो और एक प्रोफेशनल की तरह आप लिख सकते हो। तो चलिए फ्रेंड, मैं आपको थोड़ा सा एग्जांपल के देने के लिए कुछ नोट मैंने आपको सामने में रखा हूँ। ओके, तो मान के चलिए आपने कोई एक शॉपिंग साइट जैसे आ, कोई भी एक ई कॉमर्स साइट हो सकते हैं, आपके पास बड़े बड़े शॉपिंग साइट है तो उसके अंदर बहुत सारे प्रोडक्ट होता है। तो इसके लिए आपको क्या करना है, आपको एक एड कैंपेन चलाना है, राइट। तो मैं इसका सारे डिटेल्स मैं आपको बताता हूँ क्योंकि आपको पास सारे के सारे क्लियर हो जाए, राइट। तो देखिए Campaign Name अगर मैं चाहते तो यहाँ पर पार्ट वन ऐसे करके भी लिख सकते थे, राइट। अगर आप चाहते एड वन और आप चाहे तो यहाँ पर 2019 ऐसे भी करके आप दे सकते हो। पर क्या है, ये एक्चुअली प्रोफेशनल की तरह नहीं होते। अगर आप प्रोफेशनल की तरह लिखना चाहते हो तो पहले आपको क्या करना होगा, आप क्या ऐड चला रहे हो, शॉपिंग ऐड चला रहे हो, राइट। इसलिए आपको मेंशन करना चाहिए, because ये आप सोच लेंगे कि मैं तो खुद चला रहा हूँ तो मेरा लिए तो मैं तो कुछ भी लिख सकता हूँ। हाँ लिख सकते हैं, पर क्या है ना, कभी-कभी अगर आप प्रोफेशनल की तरह प्रैक्टिस करना शुरू करेंगे तो एक दिन एक दिन आप जरूर प्रोफेशनल बनेंगे। ऐसे ही आप हड़बड़ी करके कोई भी एक नाम देंगे तो वो प्रोफेशनल की तरह नहीं होता है। इसलिए मैं आपको सजेशन करूंगा एग्जैक्टली और एक्यूरेट काम करना सीखिए। अगर आप कोई भी कंपनी के अंदर जाएंगे तो आपको सबसे अच्छा एक जॉब आपको मिल जाएंगे, और कंपनी की नहीं तो बस कोई भी एक फ्रीलांसर बनकर आप काम करेंगे तो क्लाइंट भी बहुत हैप्पी हो जाएगा, because ये मानेंगे कि हाँ ये बंदा बहुत एक्यूरेट इंफॉर्मेशन की तरह और प्रोफेशनल की तरह काम करता है, राइट। तो यहाँ पर देखिए मैंने लिखा शॉपिंग और इसके बाद मैंने लिखा बास्केट शूज, बास्केटबॉल शूज और प्रोडक्ट नंबर वन। तो देखिए प्रोडक्ट नंबर वन मतलब यहाँ पर जो एग्जांपल है, आप product number one two five six four three ऐसे करके देख सकते हैं, राइट। ये product P R O D U C T, okay, और प्रोडक्ट यहाँ पर भी आप ऐसे करके भी लिख सकते हैं। तो कोई भी अगर Google Ads आपका यूजर आईडी और पासवर्ड लॉगिन करे तो उसको डैशबोर्ड देखकर ये पता चले कि ये जो एड कैंपेन है ये एक्चुअली शॉपिंग एड के लिए चल रहे है और उसका जो प्रोडक्ट है वो बास्केटबॉल शू के लिए चल रहा है और उसका जो प्रोडक्ट है वो five one four eight nine ऐसे ही करके वो एड कैंपेन चला रहे हैं। इन फ्यूचर अगर उसको सेम टू सेम प्रोडक्ट के लिए अगर मान के चलिए वही सेम प्रोडक्ट के लिए वो एड कैंपेन चलाना चाहते हैं तो पहले वो सर्च करके ले, देखेंगे कि ऑलरेडी कोई एक प्रोडक्ट यही प्रोडक्ट कोई एड कैंपेन चला रहा है या नहीं। तो यही इसके लिए आपको बेनिफिट है। आप जानते हो सर्च का भी फायदा ऐसा ही तरीके से आप ले सकते हो प्रोडक्ट की तरह और बास्केट शू की तरह।
इसको और भी थोड़ा बाद में डिक्लेयर कर दूं। मान के चलिए अपने बास्केटबॉल शूज और प्रोडक्ट 51489 एग्जांपल के द्वारा एक एड कैंपेन चला रहे हो, राइट। तो कोई दूसरा बंदा आपको प्रोफाइल हैंडल कर रहा है और वही सेम एड वो अगर चलाना चाहते हो तो पहले वो चेक कर पाएंगे कि हाँ यही एड कोई दूसरा वाला ऑलरेडी चला चुका है, तो उसको दोबारा एड कैंपेन चलाने की कोई जरूरत नहीं है। और आप जानते हो सेम प्रोडक्ट सेम जो मॉडल है वो आप घुमा फिरा कर भी एड कैंपेन और कैंपेन नेम आप लिख सकते हो, पर ज्यादातर ज्यादा कैंपेन नेम के अंदर आपको और भी सारे एड ग्रुप अलग अलग टाइप के आप एड कैंपेन चला सकते हो। कोई बात नहीं, एक कैंपेन के अंदर आप बहुत सारे एड ग्रुप भी बना सकते हो, तो इसमें आपको कोई दिक्कत नहीं है, राइट। तो अगर आप चाहे तो ऐसा करके अगर लिखेंगे तो ये भी चलेगा। और मान के चले अपना सास ऐड देना चाहते हैं, राइट, तो ये गया आपको एग्जाम्पल के द्वारा। आप मान के चले मैं यहाँ पर सास ऐड चला रहा हूँ, राइट, तो इसके लिए आपको क्या करना होगा, पहले आप सास ऐड चला रहे हैं, अगर यहाँ पर डिस्प्ले ऐड चलते तो पहले आपको डिस्प्ले ऐड लिखना चाहिए था, और यहाँ पर आप बास्केटबॉल और प्रोडक्ट नंबर जो है वो आप दे सकते हैं three two five six seven eight। तो ये भी डिक्लेयर हो जाएगा कि एक्चुअली आप सास ऐड चला रहे हैं या डिस्प्ले ऐड चला रहे हैं या एप्लीकेशन ऐड चला रहे हैं, तो उसको भी वो पता चल जाएगा। तो ऐसा ही तरीके से आप एड कैंपेन चला सकते हो, राइट। अगर यहाँ पर और भी जोड़ना चाहते हो, मान के चले और, और भी नैरो डाउन करके लोगों को दिखाना चाहते हो कि हाँ और भी प्रोफेशनल की तरह, तो आप यहाँ पर शॉपिंग और फिर ये तरीके से भी आप लिखकर दे सकते हो। तो कैंपेन नेम क्या हो गया, पहले आप एक साथ एड कैंपेन चला रहे हो, इसके साथ साथ ये शॉपिंग साइट है और शॉपिंग साइट के अंदर आप बास्केटबॉल शूज की प्रमोशन कर रहे हो और जो प्रोडक्ट नंबर है वो प्रोडक्ट नंबर 2548। तो ऐसा ही करके आप एक एड कैंपेन डिसाइड कर लीजिए। मुझे आगे उम्मीद है कि ऐसा ही तरीके से आप काम करेंगे तो आप जल्दी से जल्दी एक प्रोफेशनल एडवर्टाइजर बनकर बन जाएंगे। और मैं यही प्रे करता हूँ, बिकॉज यहाँ पर मेरा जो मिशन है कि आप एक अच्छे से अच्छे गूगल एड्स एक्सपर्ट बन जाओ। तो फ्रेंड आपको पर डे ऐसा ही वीडियो मिलते रहेगा। इतना टाइम देकर आपको वीडियो के साथ रहने के लिए आपको बहुत बहुत शुक्रिया। Thank you so much friend. मिलते हैं और एक नया वीडियो के साथ, तब तक आप हैप्पी रहिए, खुशी रहिए। जय हिंद, वंदे मातरम।